तो आज की हमारी इस वीडियो का टॉपिक है British romantic poet Lord Byron की छोटी सी और famous lyric poem she walks in beauty. और आज हम इसे लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन के साथ कंप्लीट करेंगे। काफ़ी सिंपल वे में इसे समझाने की कोशिश करूंगा। और बात की जाए लॉर्ड बायरन की बायोग्राफी की, तो मैं पहले ही उस पर वीडियो बना चुका हूं और उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में भी डाल दिया है, वहां से भी आप इसे देख सकते हैं। तो अब बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं आज का video. About the poem. This short lyric poem praises a woman's extraordinary beauty, both internal as well as external. ये जो छोटी सी लिरिक पोएम है ये एक लेडी की एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी Beauty की तारीफ करती है, जिसमें उसकी इंटरनल और एक्सटर्नल Beauty इंक्लूड है। It was written in 1814 and first published in Hebrew Melodies in 1815. इस पोएम को फर्स्ट बार 1814 में लिखा गया और पब्लिश किया गया इसे हेब्रू मेलोडीज नाम के कलेक्शन में 1815 को। Main theme of the poem is the perfect beauty and goodness of an idealized woman. इस पोएम की जो मेन थीम है वो एक आदर्श लेडी की जो परफेक्ट Beauty होती है और गुडनेस है वही इस पोएम की मेन थीम रही है। Rhyme scheme of the poem is A B A B A B. और इस पोएम की जो मेन राइम स्कीम है वो है A B A B A B A B. It is divided into three stanza of six line. और यह पोएम सिक्स लाइन के तीन स्टेंजा में डिवाइड है। It has been inspired by an event in Byron's life. और यह पोएम लॉर्ड बायरन की लाइफ के एक इवेंट से इंस्पायर हुई है। जून 11, 1814 में बायरन ने लंदन में एक पार्टी को अटेंड किया और गेस्ट के बीच में एन बेट्रिक्स नाम की जो लेडी थी उसकी अनयूजुअल Beauty को देखकर ये शॉक्ड रह गए, जो कि उनके कज़न ब्रदर की वाइफ थी। और नेक्स्ट मॉर्निंग उनकी Beauty को इंस्पिरेशन बनाकर इन्होंने इस पोएम को लिखा। और ऐसा माना जाता है कि जो एन बेट्रिक्स हैं वो इनके अनफिनिश्ड एपिक पोएम गोएथे की भी फर्स्ट इंस्पिरेशन रही थी। She walks in beauty like the night of cloudless climes and starry skies. Cloudless यानी होता है बिना बादल के, क्लाइम्स यानी क्लाइमेट, स्टारी यानी तारों से भरा हुआ, स्काईज यानी आसमान। स्पीकर ने एक ब्यूटीफुल वुमेन को जो कि अभी चल रही है बिना बादलों की तारों से भरी हुई नाइट से कंपेयर किया है, जो शांत होने के साथ साथ सुंदर भी होती है। And all that's best of dark and bright meet in her aspect and her eyes. Dark का मीनिंग है डार्कनेस या अंधेरा, ब्राइट यानी लाइट, एस्पेक्ट यानी जो उसकी अपीयरेंस है उस लेडी की या उसकी बॉडी, आइजेज यानी आप सभी जानते हैं। तो एक बेहतरीन लाइट और डार्कनेस एक साथ इस लेडी के अपीयरेंस यानी कि उसकी बॉडी पर कंसिस्टेंसी के साथ मिलते हैं, स्पेशली उसकी आंखों पर।
Thus mellowed to that tender light which heaven to gaudy day denies. Mellowed यानी Beauty, टेंडर यानी अप्रिशिएट करना, तारीफ करना, हेवन यानी आकाश, गाउडी यानी चमकदार। और इस लेडी की जो Beauty है, इसकी सुंदरता है, उसे आप केवल इसी नाइट में अप्रिशिएट कर सकते हैं, ना कि चमकदार दिन के प्रकाश में। इस स्टेंजा में स्पेशल बात यह है कि सभी पोइट्स ने Beauty का कंपैरिजन दिन से किया है, बट lord Byron एक ऐसा पोइट है जिन्होंने Beauty का कंपैरिजन नाइट से किया है। ओवरऑल पूरे स्टेंजा में स्पीकर बताते हैं कि एक ब्यूटीफुल वुमेन जो कि अभी चल रही है वह तारों से भरी हुई शांत और सुंदर नाइट की तरह लग रही है और उस पर लाइट और डार्कनेस एक साथ बैलेंस और परफेक्शन के साथ मिलते हैं, स्पेशली उसकी आंखों पर। और इस Beauty को केवल नाइट में ही अप्रिशिएट कर सकते हैं, न कि दिन के चमकीले प्रकाश में। One shade the more, one rather less, had half impaired the nameless grass. Shade यानी होता है छाया, रे यानी चमक, इम्पेयर्ड यानी बिगाड़ना, ग्रास यानी होता है अट्रैक्शन। यदि एक भी छाया इस लेडी की Beauty में ज़्यादा होती या प्रकाश की एक भी चमक कम होती तो इसकी आधी खूबसूरती बिगड़ जाती। स्पीकर ने यहाँ पर नेमलेस ग्रास उस लेडी के बारे में बताया है जिसका नाम उसने कहीं पर भी पोएम में मेंशन नहीं किया है। Which waves in every raven tress और softly lightens over her face. Waves का मीनिंग वैसे तो लहरें होता है, लेकिन यहाँ पर इसका मीनिंग है बालों की लटें। रेवन ट्रेस का मीनिंग है काली चोटी और सॉफ्टली यानी धीरे से, लाइटेंस यानी होता है चमक उठना। तो इसका मीनिंग देखते हैं। और उसकी Beauty काली चोटी की लटों में दिख रही है और यही Beauty धीरे से उसके फेस पर भी चमक रही है। Where her thoughts serenely sweet express, how pure how dear their dwelling place. Thoughts यानी विचार, सिरेनली यानी शांति से, और जहाँ पर उसके विचार शांति से उसके चेहरे पर झलक रहे हैं वे कितने शुद्ध हैं, और जहाँ पर वे झलक रहे हैं वह स्थान यानी कि उसका फेस भी कितना सुंदर है। ओवरऑल पूरे स्टेंजा में स्पीकर ने बताया कि उस बेनाम लेडी की Beauty में यदि एक भी छाया ज़्यादा या थोड़ा सा भी प्रकाश कम होता तो उसकी आधी खूबसूरती बिगड़ जाती और उसकी Beauty उसके काले बालों की चोटी, उसके शांत चेहरे, उसके शुद्ध विचारों में दिखाई देती है। पोइट ने कुल मिलाकर उस लेडी की एक्सटर्नल Beauty यानी कि बाहरी खूबसूरती को अप्रिशिएट किया है। पोइट यहाँ पर यह भी कहना चाहते हैं कि परफेक्ट Beauty के लिए एक्सटर्नल और इंटरनल दोनों एलिमेंट्स होना बहुत ज़रूरी है। And on the cheek and over that brow so soft so calm yet eloquent. Cheek यानी होता है गाल, ब्रो यानी माथा, एलोक्वेंट यानी अच्छा बोलने वाला। और इन्हीं एक्सटर्नल और इंटरनल Beauty के बारे में पोइट बताते हुए आगे बोलते हैं कि इस लेडी के गाल और इसका माथा कितना सॉफ्ट और शांत है, फिर भी ये इसकी Beauty जो है वो कुछ बोल नहीं रही है, बट उसके थॉट्स और उसकी Beauty उसके गालों और माथे पर दिखाई दे रहे हैं। The smile that win, the tints that glow, but tell of days in goodness spent.
विन यानी जीतना, टिंट्स यानी आभा, ग्लो यानी चमकना। और इसकी सुंदर स्माइल आपको जीत लेती है, यानी कि आपको इम्प्रेस कर लेती है। और इसकी बॉडी से आभा चमकती है और यही सी सब चीज़ें बताती हैं कि इस लेडी ने अपनी लाइफ को अच्छे से जिया है, यानी कि अपने अच्छे विचारों और अच्छे कामों के साथ अपने समय को इन्होंने गुजारा है। A mind at peace with all below, a heart whose love is innocent. यह लेडी एक पीसफुल माइंड रखती है और साथ ही इसका हार्ट प्यार से भरा हुआ इनोसेंट भी है। ओवरऑल पूरे स्टेंजा में बायरन ने बताया कि इस लेडी के गाल और माथा ब्यूटीफुल है, जिन पर उसके प्योर थॉट्स भी दिखाई दे रहे हैं। साथ ही इसकी स्माइल और बॉडी की चमक इम्प्रेसिव है और ये चीज़ें शो करती हैं कि इसने अपनी लाइफ को अच्छे से जिया है। इस लेडी का मन शांत और हार्ट प्यार से भरा हुआ इनोसेंट है। इन शॉर्ट पोएम के बारे में आपको एक बार बता दूं कि बायरन ने बताया कि परफेक्ट Beauty के लिए एक्सटर्नल Beauty यानी कि बाहरी खूबसूरती के साथ इंटरनल Beauty यानी कि मन और हार्ट भी अच्छे होने चाहिए। It means Beauty के परफेक्शन के लिए ये दोनों एलिमेंट्स होना बहुत ज़रूरी है। इनका बैलेंस बिगड़ने पर पूरी Beauty बिगड़ सकती है। और इसी के साथ आज की ये poem कंप्लीट होती है। तो दोस्तों, यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि हमारे आने वाली सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, have a good day, bye.